Hello friends, welcome to back my YouTube channel Row To Success में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे NBCC recruitment portal recruitment 2022 के ऑनलाइन एप्लीकेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स, आपका यहाँ पर NBCC की तरफ से आपकी वैकेंसी इनवाइट की गई है, जिसके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है आपके यहाँ पर ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं और इसके जो एप्लीकेशन करने की लास्ट डेट है आपके यहाँ पर चार मार्च 2022 रखी गई है। तो अगर आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं, एप्लीकेबल हैं और आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, फ्रेंड्स आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाएंगे। लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उस लिंक पर क्लिक करके आपका जो आवेदन है आप उसे फिलअप कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं NBCC की Official Website है, जहाँ पर आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप करना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन में आपका यहाँ पर जो एप्लीकेशन है तीन फरवरी से स्टार्ट हो चुके हैं, जिसमें जो आपका यहाँ पर पोस्ट रखा गया है वो आपका यहाँ पर असिस्टेंट मैनेजर के लिए रखा गया है। साथ ही फ्रेंड्स आपका प्रोजेक्ट एग्जीक्यूटिव के लिए रखा गया है। तो आप जिस भी वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आप उसे अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको कैंडिडेट लॉगिन वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर आपने पहले से आवेदन कर रखा है तो आपका जो लॉगिन आईडी है आप उसे फिलअप करेंगे एंड उसके बाद अपना पासवर्ड आपको एंटर करना है। उसके बाद आपका जो भी कैप्चा है ये कैप्चा फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करना है। अगर आप फ्रेशर है तो आपको यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है ये आपका यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपका जो भी पहला स्टेप है उसमें अपना पोस्ट आपको चूज़ करना है। तो आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपकी तीन पोस्ट इन्वाइट की गई है, जिसमें आपका असिस्टेंट मैनेजर का रखा गया है, साथ ही आपका प्रोजेक्ट एग्जीक्यूटिव का रखा गया है और थर्ड आपका असिस्टेंट मैनेजर का सॉफ्टवेयर का रखा गया है। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपका जो पर्सनल डिटेल है वो आपको फिलअप करना होगा। तो यहाँ पर आपको नोट दिया गया है कि जो भी आपकी डिटेल है, आपका नेम एंड आपका जो भी फादर नेम है वो अपना टेंथ के मार्कशीट के अकॉर्डिंग आपको फिलअप करना है। तो सबसे पहले जो भी आपका फर्स्ट नेम है वो फर्स्ट नेम आपको मेंशन करना है। उसके बाद अपना मिडिल नेम आपको एंटर करना है। Then यहाँ पर आपका जो भी लास्ट नेम है वो आपको मेंशन करना है। उसके बाद जो भी आपका फादर नेम है वो फादर नेम आपको मेंशन करना है। और यहाँ पर आपसे कहा गया कि अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो आपको येस करना है, अदरवाइज आपको नो पर क्लिक करना है। अगर आप येस करते हैं तो जो भी आपके यहाँ पर कंडीशन है आपको यहाँ पर दिखानी होगी। उसके बाद जो भी आपका कैटेगरी है आप उसे सेलेक्ट करेंगे। एस सी एस टी जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं आप उसे एंटर करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर कहा गया कि अगर आप NBCC के एम्प्लॉय हैं तो आपको यहाँ पर येस या नो सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपसे कहा गया कि अगर आप एक्स सर्विस मैन हैं तो आपको येस या नो सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ आपको चूज़ करना है। तो जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है आप इस तरह से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ आपको चूज़ करना है और चूज़ करने के बाद जो भी आपका यहाँ पर टोटल एज बनता है आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद आपका जो भी जेंडर है वो जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, आप मेल है या फीमेल है।
उसके बाद फ्रेंड्स आपका मैरिटल स्टेटस आपको देना होगा। तो यहाँ पर आपसे कहा गया कि अगर आप मैरिड है तो आप मैरिड सेलेक्ट कीजिए, अदरवाइज आप सिंगल सेलेक्ट करेंगे। और सेलेक्ट करने के बाद जो भी आपका यहाँ पर एक्टिव वैलिड ईमेल आईडी है आप उसे एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद जो भी आपका मोबाइल नंबर है आप उसे फिलअप करेंगे। फिलअप करने के बाद आपका जो भी रिलीजन है, आप किस रिलीजन से बिलोंग करते हैं वो आपको यहाँ पर चूज़ करना है। उसके बाद आपका जो भी आधार नंबर है आप देना चाहते हैं दे सकते हैं, ये आपका यहाँ पर ऑप्शनल रहेगा। अब यहाँ पर आपका जो भी कम्युनिकेशन डिटेल है वो आपको देना होगा। तो जो भी आपका यहाँ पर कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस है उसकी डिटेल आपको देनी है। और यहाँ पर आपका जो भी स्टेट है वो स्टेट आपको चूज़ करना है। तो जो भी आपका स्टेट है आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद जो भी आपका सिटी का नेम है वो आपको मेंशन करना है एंड आपका जो भी पिन कोड है वो पिन कोड आपको देना होगा। तो देने के बाद अगर आपका परमानेंट एड्रेस और आपका कोरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है, यहाँ पर आपको सेम पर क्लिक करना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर सेव पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे कहा गया कि अगर आप श्योर हो तो आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करना होगा। तो अगर आप कोई भी एडिट करना चाहते हैं तो आप कैंसिल करके एडिट कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपको ओके पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन है वो आपका यहाँ पर सक्सेसफुली हो चुका है। अब यहाँ पर आपका जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है आप उसे कंप्लीट करेंगे तो आपको ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कैंडिडेट लॉगिन वाले ऑप्शन में आपका जो भी डाटा है वो आपका यहाँ पर सक्सेसफुली सेव हो चुका है। अब दोस्तों जो भी आपको लॉगिन आईडी एंड आपका पासवर्ड आपको मिला है वो आपको फिलअप करना है। उसके बाद आप इस कैप्चे को एंटर करेंगे, then यहाँ पर आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो है अपना चेंज पासवर्ड आपको करना होगा। तो जो भी आपका एप्लीकेशन नंबर एंड आपका जो भी कैंडिडेट नेम है आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पर जो है अपना नया पासवर्ड क्रिएट करना होगा। तो आपका जो पासवर्ड है आपको यहाँ पर एट कैरेक्टर से लेकर सोलह कैरेक्टर के बीच में आपका पासवर्ड आपको क्रिएट करना होगा। तो अपने पासवर्ड में आपको एक अपर केस का यूज़ करना है, एक लोअर केस का, एक स्पेशल कैरेक्टर एंड आपको एक नंबर का यूज़ करना है। और जो भी पासवर्ड आपने बनाए हैं वो आपको फिर से कंफर्म करना होगा और कंफर्म करने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो आपका यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। अब जो भी आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपका छः स्टेप में कंप्लीट होगा। तो जो भी आपने पोस्ट सेलेक्ट की है उसकी डिटेल आप देख सकते हैं। Then यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद जो भी आपका पर्सनल डिटेल है आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। Then आपको यहाँ पर नीचे आना है, आने के बाद फिर से आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है आप उसे एंटर करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका यहाँ पर जो भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन है उसकी डिटेल आपको देनी होगी। तो जो भी आपका डिटेल है आप उसे एंटर करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी आपके पास डिग्री है आप उसकी एंटर करेंगे। तो यहाँ पर आपका जो भी स्पेशलाइजेशन का नेम है वो आपको देना होगा। और यहाँ पर आपका जो भी डेट ऑफ इश्यू है यानी कि आपका जो भी एक्वायरिंग क्वालिफिकेशन है उसका डेट आपको देना होगा। और आपका जो भी कोर्स का ड्यूरेशन है आप उसे एंटर करेंगे। और आपका जो भी कोर्स का टाइप है आप उसे एंटर करेंगे। आप यहाँ पर फुल टाइम है या फिर पार्ट टाइम थे आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। और जो भी आपका यहाँ पर बोर्ड या फिर आपका यूनिवर्सिटी का नेम है वो आपको यहाँ पर देना है। और जो भी आपकी परसेंटेज है आप उसकी एंट्री करेंगे।
एंटर करने के बाद दोस्तों अगर आपके पास कोई और क्वालिफिकेशन है तो आप उसकी एंट्री कर सकते हैं और उसके बाद जो भी आपका एकेडमिक क्वालिफिकेशन है आप उसकी एंट्री करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो भी डिग्री का नेम है वो आपको देना है एंड आपका स्पेशलाइजेशन का नेम आपको देना है और जो भी आपका एक्वायरिंग क्वालिफिकेशन है उसकी डेट आपको चूज़ करनी है और आपका जो भी कोर्स का टाइप है आपको यहाँ पर देना होगा। तो यहाँ पर आप जो है ईयर में अपनी ड्यूरेशन दे सकते हैं। उसके बाद आपका नेम ऑफ कॉलेज आपको देना होगा और आपका परसेंटेज आपको देना है। उसके बाद इसी तरह से फ्रेंड्स आपकी जो भी क्वालिफिकेशन है आपको यहाँ पर एंटर करनी है और एंटर करने के बाद जो भी आपका क्वालिफिकेशन का सर्टिफिकेट है आप उसे अपलोड करेंगे। उसके बाद आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करना है और जो भी आपका डॉक्यूमेंट है आप उसे अपलोड करेंगे। अपलोड करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है।
उसके बाद फ्रेंड्स आपके यहाँ पर जो भी वर्क एक्सपीरियंस की डिटेल है वो आपको मेंशन करनी होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी आपका यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन का नेम है वो आपको यहाँ पर टाइप करना होगा। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं प्राइवेट है या फिर आपका गवर्नमेंट है। उसके बाद फ्रेंड्स आपका जो भी पे स्केल है वो आपको यहाँ पर देना है, आपका डेजिग्नेशन का नेम आपको मेंशन करना है और जो भी आपका यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट का पीरियड है आपको उसे चूज़ करना होगा और आपका जो भी ड्यूरेशन है आप उसे मेंशन करेंगे। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपका जो भी यहाँ पर सर्टिफिकेट है वो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा। तो आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करना है और आपका जो भी सर्टिफिकेट है आप उसे मेंशन करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपका यहाँ पर जो है वर्क एक्सपीरियंस की डिटेल अगर आप देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं, अदरवाइज नेक्स्ट पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर जो भी फोटो एंड सिग्नेचर है वो आपको यहाँ पर अपलोड करने होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी आपके डॉक्यूमेंट है वो आपको यहाँ पर अपलोड करने होंगे। तो यहाँ पर आपको नोट दिया गया है कि आपका जो भी फोटो एंड सिग्नेचर है उसका साइज़ आपका जेपीजी और जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए और फोटो का साइज़ आपका सौ के बी से नीचे होना चाहिए। उसके बाद जो भी आपका सिग्नेचर है उसका फॉर्मेट भी आपको जेपीजी में अपलोड करना है और पचास के बी से नीचे आपका फॉर्मेट होना चाहिए। और आपका यहाँ पर जो भी कास्ट सर्टिफिकेट है वो आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना होगा। तो आपका जो पीडीएफ का फाइल है आपका तीन सौ के बी से नीचे होना चाहिए, वो आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो आपका जो फोटोग्राफ है आपको यहाँ पर अपलोड करना है। तो आपको यहाँ पर चूज़ फाइल पर क्लिक करना है और आपका जो भी फोटोग्राफ है आप उसे सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको अपलोड फोटो पर क्लिक करना है, देन आपको यहाँ पर फोटो प्रीव्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद जो भी आपका सिग्नेचर है वो सिग्नेचर आपको अपलोड करने होंगे। तो आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करना है और आपका जो भी सिग्नेचर है आप उसे अपलोड करेंगे। उसके बाद अपने सिग्नेचर को आपको प्रीव्यू पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपका जो भी कास्ट सर्टिफिकेट है उसका पीडीएफ आपको अपलोड करना है। तो आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करना है और आपका जो भी सर्टिफिकेट है आप उसे अपलोड करेंगे। अपलोड करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर मिल जाता है प्रीव्यू का ऑप्शन, यहाँ पर आप प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो भी NBCC India limited का जो आपका प्रीव्यू है वो एप्लीकेशन प्रीव्यू आप चेकआउट कर सकते हैं, जो भी आपकी इन्फॉर्मेशन है। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है। फ्रेंड्स आपको यहाँ पर नीचे आने के बाद आप इस डिक्लेरेशन को एग्री करेंगे, यहाँ पर आप इसको कंफर्म करेंगे और कंफर्म करने के बाद आपको यहाँ पर सेव पर क्लिक करना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपको इसको फाइनल सबमिट करना होगा। तो अगर आप एडिट करना चाहते हैं तो आप कैंसिल करके एडिट कर सकते हैं, अदरवाइज आपको ओके पर क्लिक करना है।
उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं application form has been submitted successfully. तो दोस्तों आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है आपका यहाँ पर सबमिटेड हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आपका जो भी लॉगिन आईडी वगैरह है, आपकी ईमेल आईडी एंड आपके मोबाइल नंबर पर आपको सेंड हो जाता है, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। अब आपको अपने एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करना होगा, तो आपको ओके पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर शो हो जाता है एप्लीकेशन फॉर्म है सबमिटेड सक्सेसफुली। अब आपका जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है आप उसे डाउनलोड करेंगे, तो आपको यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आना है। फ्रेंड्स यहाँ पर आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर मिल जाता है डाउनलोड एप्लीकेशन का फॉर्म। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और आपका जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है आप उसे डाउनलोड करके प्रिंट करके रख सकते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप भी यहाँ पर जो है NBCC India Limited का जो ऑनलाइन फॉर्म है आप उसे फिलअप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैंने सारी प्रोसेस आपको बता दी है कि किस तरह से आपको एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करना है। सो फ्रेंड्स I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया है। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।